Hello friends and welcome to my channel. आज हम बनाएंगे dum aloo. आज हम बनाएंगे पंजाबी dum aloo. इससे पहले मैंने Kashmiri dum aloo बनाए थे। पंजाबी dum aloo की ग्रेवी बहुत ही रेड होती है और बहुत ही स्पाइसी होती है, बहुत ही टेस्टी होती है। सो चलिए बनाते हैं punjabi dum aloo.
dum aloo के लिए यहाँ पे मैंने लिए हैं छः उबले हुए आलू, ड्राई रेड चिलीज, एक चम्मच धनिया, सारे खड़े मसाले, तीन प्याज को यहाँ पे मैंने काट लिया है, दो टमाटर को यहाँ पे मैंने काट लिया है, नमक स्वाद के अनुसार, हल्दी पाउडर, गरम masala, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, बारीक कटा हरा धनिया। सबसे पहले यहाँ पे हम तेल लेंगे, इसमें हम हमारे आलू को डाल देंगे और जब तक ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए तब तक हम इसको अच्छी तरीके से फ्राई कर लेंगे। आलू को यहाँ पे मैंने ओवर cook नहीं किया था, आलू को हमको सिर्फ एक सीटी देनी है और ज़्यादा हमको नहीं करना है, इसको फिफ्टी परसेंट ही हमको बॉईल करना है और फिर हम इसको करेंगे फ्राई। तो यहाँ पे हमारे आलू अच्छे से गोल्डन फ्राई हो चुके हैं, आप देख सकते हैं। तो अब मैं इसको किचन टॉवल में निकाल लेती हूँ ताकि इसका एक्सेस ऑयल निकल जाए। अब हम आलू में अच्छे से होल्स बना लेंगे। ये हम फोक की सहायता से करेंगे। ये हम इसलिए करते हैं कि जब हम आलू को ग्रेवी में डालें तो हमारे आलू के अंदर तक हमारी ग्रेवी जाए। तो हमको ज़्यादा इसमें होल्स नहीं करने हैं, सिर्फ दो तीन बारी ही करना है। ज़्यादा होल करने से हमारे जो आलू हैं ये एकदम मैशी हो जाएंगे, इसलिए हमको कम होल इसमें बनाने हैं। दो चम्मच तेल रहने देंगे। इसमें मैंने डाले हैं तेज पत्ता, एक तेज पत्ता हमने डाला है, दो दालचीनी हम इसमें डालेंगे, एक हम डालेंगे काली इलायची, एक हम डालेंगे हरी इलायची और काली मिर्च और लौंग। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच धनिया के सीड्स और अब हम इसमें डालेंगे dry green chillies, pinch of हम इसमें डालेंगे हींग। हींग डालने से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। और डालेंगे हरी मिर्च। अब हम इसमें डालेंगे मोटा मोटा प्याज कटा हुआ। यहाँ पे मैंने तीन प्याज को मोटा मोटा काट लिया था, एकदम रफली चॉप करेंगे। दो यहाँ पे मैंने टमाटर लिए हैं, इसको भी मैंने रफली चॉप किया है।
अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच नमक। नमक मैं इसलिए डाल रही हूँ ताकि हमारी जो सारी चीज़ें हैं अच्छी तरीके से गल जाएं। और अब हम इसको अच्छी तरीके से स्टर कर लेते हैं और करीबन 10 मिनट के लिए इसी तरह छोड़ देते हैं ताकि ये सब अच्छी तरीके से गल जाए। यहाँ पे ये अच्छे से गल चुके हैं तो इसको हम मिक्सी जार में डाल लेते हैं और इसका स्मूथ पेस्ट तैयार कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने लिए दो चम्मच तेल के। इसमें हम सारे ड्राई मसाले डालेंगे। सबसे पहले हल्दी पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, एक बड़ा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। आप इसको कम भी कर सकते हैं अगर आपको तीखा खाना पसंद नहीं है तो। आधा छोटा चम्मच हम इसमें डालेंगे गरम masala और इसको हम अच्छी तरीके से स्टर कर लेते हैं। जब भी हम तेल में मसाले डालते हैं तो उससे हमारी ग्रेवी का रंग बहुत निखर के आता है। अब हम इसको अच्छे से स्टर कर लेंगे और अब हम इसमें डालेंगे हमारा स्मूथ पेस्ट जो मैंने अभी तैयार किया था और करीबन 15 से 20 मिनट के लिए इसको अच्छी तरीके से हम सिमर होने देंगे। इसको इसी तरह हम स्टर करते रहेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये अच्छे से फ्राई हो चुका है। तो अब मैं इसमें डालूंगी एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और अदरक लहसुन को भी हम ग्रेवी में अच्छी तरीके से भून लेते हैं। अब मैं इसमें डालूंगी एक कप पानी। पानी आप ज़्यादा भी बढ़ा सकते हैं अगर आपको थिन ग्रेवी पसंद है। और अब हम इसको स्टर कर लेते हैं और पानी में एक अच्छा उबाल आने देते हैं। पानी में यहाँ पे अच्छा उबाल आ चुका है। तो अब हम इसमें डालेंगे हमारे dum aloo जिनको मैंने पहले से फ्राई कर लिया था और करीबन आठ से दस मिनट तक हम इसको लो फ्लेम में cook होने देंगे। यहाँ पे हम आलू को भी ग्रेवी में अच्छी तरीके से cook कर लेते हैं ताकि जो हमारे ग्रेवी का स्वाद है वो आलू के अंदर तक चला जाए। तो करीबन आठ से दस मिनट तक हम इसको इसी तरह रहने देते हैं। तो यहाँ पे हमारे dum aloo अच्छी तरीके से बन के तैयार है। लास्ट में मैं इसको गार्निश करूँगी फ्रेश कोरिएंडर लीव्स से। और अब हम इसको निकाल लेते हैं एक सर्विंग बोल में और गैस की फ्लेम को कर देते हैं बंद।
फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारे पंजाबी आलू बनकर तैयार है। आप इसको गरम-गरम रोटी, पूड़ी, नान किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं।
सो फ्रेंड्स, हमारे पंजाबी dum aloo बनकर तैयार हैं। बहुत ही टेस्टी बनते हैं, आप इसको ज़रूर बनाइएगा। आप इसको रोटी, पूड़ी, नान किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। बहुत ही इजीली बन जाता है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना नहीं भूलिएगा। बेल आइकन को दबाइए जिससे आपको मिले मेरी वीडियो सबसे पहले। बाय।